संसद तो सार्थक बहस के लिए बनी है और आप अगर देखेंगे तो संसद के सिर्फ साल में अगर आप देखेंगे तो तीन ही सत्र होते हैं। एक बजट सत्र होता है, फिर मानसून सत्र होता है और फिर शीतकालीन सत्र होता है। अगर साल के तीनों सत्र के अगर आप समय देख लेंगे तो मुश्किल से साठ दिन होता है, बीस बीस दिन का अगर आप पकड़ लेंगे, उसमें भी शनिवार रविवार की छुट्टी होती है। मतलब तीन सौ पैंसठ दिन के अंदर अगर सांसदों को सत्र अगर देखा जाए तो पूरे साल में वो सिर्फ मुश्किल से बमुश्किल से पैंतीस दिन सत्र के अंदर एक महीना उपस्थित रहते हैं। वो एक महीना भी अगर वो सार्थक चर्चा नहीं कर सके, वहाँ कोई विषय गंभीर मुद्दा नहीं उठा सके एक महीने के लिए, बाकी तीन सौ पैंसठ दिन तो आपके पास है सड़क पर संघर्ष करने के लिए, दूसरे मुद्दे उठाने के लिए। संसद का सत्र क्यों बुलाए जाते हैं? इसलिए बुलाया जाता है ना कि पक्ष और विपक्ष मिले, वहां पर जनता के मुद्दे उठाएं, अपनी बात रखें, सरकार से विपक्ष प्रश्न पूछे, सरकार उसका जवाब दे। सरकार कोई बिल विधेयक लेकर आ रही है उस पर चर्चा हो, उसमें अच्छा बुरा एक पक्ष की चर्चा हो, और सार्थक चर्चा से कोई समाधान निकले देश के हित के अंदर। लेकिन अब संसद के अंदर ये नहीं होता। और जब सबसे बड़ी दुर्भाग्य की बात है कि इस बार तो अस्सी नए सांसद जीत कर आए पहली बार। उन नए सांसदों को संसद में जिस तरह से अगर व्यवहार देखने को मिलेगा तो वो क्या सीखेंगे कि संसद की कार्रवाई कैसे वो हल्ला के लिए होती है। वो अपने जो सीनियरों से यही सीखेंगे कि भाई संसद में आओ, तख्तियां लहराओ, उधम करो, संसद की बाधा करो और बाहर निकल जाओ। तो मुझे लग रहा है कि दोनों पक्षों का काम है। देखिए, सर्वदलीय बैठक क्यों बुलाई जाती है? सत्र शुरू होने के पहले सर्वदलीय बैठक बुलाई जाती है। अगर ये जो सत्र चल रहा है अभी शीतकालीन सत्र, ये पच्चीस तारीख से शुरू हुआ था, तेईस तारीख को चुनाव परिणाम आए थे, पच्चीस सोमवार था, पच्चीस से सत्र हुआ है। पच्चीस से लेके आज तक तेरह दिन हो गए हैं। अगर आप देखेंगे तो तेरह दिन में पिछले सप्ताह तो पूरा वॉशआउट हो गया था संसद का सत्र। उसके बाद ओम बिरला ने सब नेताओं को बुलाया, बातचीत की, तो इस सोमवार से थोड़ा सत्र वो शुरू होता हुआ हमें दिखा है कि जहां चर्चा शुरू हो गई। देखिए, सत्र चलाना दोनों का काम है। संसदीय कार्य मंत्री होते हैं, पार्लियामेंट अफेयर मिनिस्टर होते हैं, स्पीकर होते हैं, सरकार का बड़ा रोल होता है सत्र चलाने के अंदर। तो बड़ा हिस्सा सरकार का है कि वो कोशिश करे कि सत्र चले, लेकिन विपक्ष की भी जिम्मेदारी है कि सरकार के साथ मिलकर वो कैसे सत्र चला सकती है। और विपक्ष को तो ज़्यादा सत्र चलाने की चिंता होना चाहिए। उन्हें तो ये एक प्लेटफॉर्म मिला है ना सरकार के खिलाफ बोलने का, सरकार को एक्सपोज करने का, सरकार से प्रश्न पूछने का, और सरकार को आप मुद्दों पर खेलो। ऐसे मुद्दे लेकर आइए कि सरकार संसद में जवाब देने में सरकार की हालत खराब हो जाए और सरकार को सदन में एक्सपोज कर सकते हो। तो मुझे लग रहा है कि अब संसद के अंदर सरकार भी जानते हैं और विपक्ष भी जानता है कि अब सत्र के अंदर क्या होना है। सत्र शुरू होने के पहले हम सब लोग इस बात की चर्चा कर लेते हैं कि भाई कौन कौन से मुद्दे हैं। जब सर्वदलीय बैठक होती है तो ऐसे मुद्दे उठाए जाते हैं कि विपक्ष को पता है कि सरकार इस पर चर्चा की अनुमति नहीं देगी, विपक्ष उस पर चर्चा करेगा। अडानी का मुद्दा उन्होंने उठा लिया था कि अडानी पर चर्चा हम करना चाहेंगे, जबकि स्पीकर ने बोल दिया सर्वदलीय बैठक में कि विचार करेंगे, ये अभी इस एजेंडे में शामिल नहीं है। तो मुझे लग रहा है कि सत्ता पक्ष और विपक्ष दोनों को इस बारे में गंभीरता से चिंतन करने की जरूरत है कि जो पहली बार के सांसद आ रहे हैं या जनता जो जिन्हें अपने सांसदों को चुनकर भेज रही है संसद के अंदर, उनके मुद्दे उठाने के लिए, देश हित के मुद्दे उठाने के लिए वो हम संसद का स्वरूप कैसे बनाते जा रहे हैं। पहले भी संसद के अंदर हंगामा होता रहा है, लेकिन संसद की कार्रवाई होती रही। बहुत अच्छे वक्ता रहे जिन्होंने संसदों में भाषण दिया है और संसद में उनके दिए भाषणों को बार बार लोग सुनते हैं, यादगार भाषण दिए। अब मुझे लग रहा है कि कई सालों से अब हम संसद में ऐसा कोई भाषण सुनने में नहीं आ रहा है कि जिसे हम कह सके कि ये बहुत यादगार भाषण रहा और पक्ष और विपक्ष दोनों ने उसको बहुत धैर्य और संयम के साथ सुना है। तो मुझे लगा दोनों पक्षों को इस बात को गंभीरता से विचार करने की जरूरत है। विपक्ष ज्यादा चिंता करे इस बात की, क्योंकि देखिए दो बार विपक्ष को विपक्ष का नेता बनने के लायक सीटें नहीं मिली थी 2014 या 2019 हो। इस बार कांग्रेस को विपक्ष का नेता पद भी मिला है, निन्यानवे सांसद है, समाजवादी पार्टी भी एक बहुत अच्छी स्ट्रेंथ के साथ है, विपक्ष की ताकत भी बहुत अच्छी इस बार सदन के अंदर है, दो पिछले लोकसभा चुनाव की तुलना में अगर हम देखें तो विपक्ष इसे एक जनता का मुद्दा अपने क्षेत्र के लिए उठाने के लिए करे ना। और राहुल गांधी अगर सिर्फ अडानी का मुद्दा लेकर चलेंगे कि आप संसद में नहीं बोलने दे रहे हो तो आप संसद की परिक्रमा अगर आप लगाओगे कि मोदी अडानी भाई भाई है, मुझे लगता है ठीक नहीं है। आपके पास और भी मुद्दे, आप मणिपुर पे आप चर्चा कर सकते हो, आप दूसरे संभल के ऊपर आप चर्चा कर सकते हो। संभल के लिए आप संभल जाने के लिए तो चले जाते हो गाजीपुर बॉर्डर पे, लेकिन आप संसद के अंदर संभल के मुद्दे पर उठाते नहीं हो। समाजवादी पार्टी कहती कि भाई हम संभल में चर्चा करना चाहते हैं, राहुल गांधी संसद में चर्चा करें इस बात को। टीएमसी कहती है कि हमारे लोकल इश्यूज हम उस पर चर्चा करना चाहते हैं। अगर कांग्रेस सिर्फ अडानी का मुद्दा लेना है तो कांग्रेस अडानी पर करता रहे। तो आप कांग्रेस सिर्फ अडानी के बात पकड़कर संसद के अंदर अकेली पड़ती जा रही है, न समाजवादी पार्टी का उसे समर्थन मिल रहा है, ना उसे आज अगर आप देखेंगे तो टीएमसी का समर्थन मिल रहा है। तो राहुल गांधी को भी समझना चाहिए कि वो विपक्ष के नेता है, विपक्ष के नेता से बैठे, सबसे चर्चा करें और विभिन्न मुद्दों पर चर्चा करें। भाई आप अडानी कब तक करोगे? हर मामले में लेकर आप अडानी लेकर आते हो, आप चाहे संसद में हो तो अडानी की बात करते हो, आप सड़क पर हो तो अडानी की बात करते हो, चुनाव की रैली हो तो आप सिर्फ अडानी की बात करते हो। ठीक है, अडानी का मुद्दा आपको लगता है तो आप उस पर आप जितना बोलना बोलो, लेकिन बाकी विषय भी तो बहुत महत्व के हैं देश की जनता के सामने जो आपको उठाना चाहिए। तो मुझे लग रहा है कि कांग्रेस को बहुत सोचने की जरूरत है कि उनके मुद्दे कैसा होना चाहिए। अगर राहुल गांधी सिर्फ एक ही मुद्दे अडानी को लेकर बटेंगे तो मुझे लगता है आने वाले दिनों में कांग्रेस के सांसद भी उससे बचने की कोशिश करेंगे। भाई कुछ मुद्दे में होना चाहिए ना, आप कहीं एफआईआर दर्ज करा रहे हो, आप इस मामले को लेकर कोर्ट में जा रहे हो, कोई आप मूवमेंट बना रहे हो। अब जनता इस मामले को सुनना नहीं चाहती, शेयर मार्केट में इसका असर नहीं हो रहा, आपके सहयोगी दल इसको सुनना नहीं चाहते, आपके राज्य की जो सरकार है जहां अडानी का इतना इन्वेस्टमेंट रहा है, जैसे आप तेलंगाना हो या हिमाचल प्रदेश की सरकार रही हो, कर्नाटक की सरकार रही हो, उनके मुख्यमंत्री के लिए भी तो एक तकलीफ की बात है कि एक इतना बड़ा उद्योगपति अगर राज्य में इन्वेस्ट करने की कोशिश कर रहा है और आप सिर्फ उसे ही मुद्दा लेके बना रहे हो। देखिए किसी को क्लीन चिट देने की मेरी मंशा नहीं कि मैं अडानी को क्लीन चिट दे रहा हूँ, लेकिन मेरा ये कहना है कि उसके साथ आप जो बहुत महत्व के विषय उस पर चर्चा कीजिए जनता की नज़र में।
ये बढ़िया बात है, पूर्णिमा जी आप कुछ कह रहे थे।
उसको समअप करें उसके पहले मैं एक एक चीज़ कहना चाहती हूँ।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाएं और Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें। आठ मिलियन प्लस सब्सक्राइबर आपके इस भरोसे के लिए बहुत धन्यवाद।